Hello everyone, welcome to Currento Pedia. Currento Pedia के इस वीडियो में हम करेंगे RRB NTPC के थर्ड फेज में जो जीके और जीएस के क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सबको हम डिस्कस करेंगे और लगभग हम 1000 क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। ये इसका Part-02 है। अगर आपने Part-01 नहीं देखा है तो आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा। पहले वो पार्ट देखिए, फिर ये पार्ट देखिए और इस वीडियो को देखने के बाद आपको ये आइडिया हो जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चंस आजकल एग्जाम में पूछे जा रहे हैं या पैटर्न क्या है क्वेश्चंस का 2021 में, जिससे आने वाले एग्जामों में आपको मदद मिलेगी। और जो क्वेश्चन पूछे गए हैं RRB NTPC में, इस 1000 क्वेश्चन से आपको काफ़ी मदद मिलेगी आने वाले एग्जामों में। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और ध्यान से देखिएगा। पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल Currento Pedia से डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। कल्पना चावला की जीवनी पर किसके द्वारा बुक लिखी गई है, किताब लिखी गई है? तो ये लिखी गई जीन पियरे हरिसन के द्वारा। जीन पियरे हरिसन के द्वारा कल्पना चावला पे एक बुक लिखी गई है। N H three national highway three किस राज्य से होकर गुजरता है? तो ये गुजरता है उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र से। पहली महिला आईपीएस जिसने दक्षिणी ध्रुव को पार किया है, इनका नाम काफी न्यूज में था 2019 में, 19 और 20 में। ये है अर्पणा कुमार। अर्पणा कुमार। भारत का पहला परमाणु परीक्षण कहाँ पे हुआ था? तो ये हुआ था 1974, 1974 में। कहाँ पे? पोखरन में। पोखरन कहाँ पे है? राजस्थान में। एफटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? File transfer protocol. केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? तो ये हैं शिवदास मीना। शिवदास मीना। दिफू दर्रा कहाँ पे है? ये है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? ईटानगर। ईटानगर है अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल। सकल राष्ट्रीय हरित अधिकरण के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो ये हैं जस्टिस आदर्श गोयल। भारत की सबसे बड़ी तेल कंपनी कौन सी है? तो ये है oil and natural gas corporation ONGC। RBI public awareness campaign के ब्रांड एम्बेसडर कौन थे? तो ये हैं अमिताभ बच्चन। अमिताभ बच्चन। आरबीआई कब बना था? 1 अप्रैल 1935 को रिजर्व Bank ऑफ इंडिया बना था। भारत में इंटरनेट की शुरुआत कब हुई थी? तो ये हुई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानबे को। 1995 को 15 अगस्त के दिन। रानी पद्मावती कहाँ से हैं? इनका न्यूज़ काफ़ी, ये नाम काफ़ी न्यूज़ में था रानी पद्मावत, क्योंकि पद्मावती मूवी पे काफ़ी कंट्रोवर्सी हुई थी। तो ये है चित्तौड़गढ़ से। विश्व में सबसे बड़ा गैस रिजर्व कहाँ पे है? तो ये है रूस में। रूस की कैपिटल क्या है? मॉस्को, और इसकी करेंसी है रूबेल। रूबेल। भारत के साथ सबसे बड़ी सीमा किसकी है? तो ये है बांग्लादेश की। बांग्लादेश शेयर करता है सबसे बड़ी सीमा भारत के साथ।
और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत में जो तटीय क्षेत्र है वो सबसे ज़्यादा किस राज्य का है? तो ये है गुजरात का। गुजरात में सबसे ज़्यादा तटीय क्षेत्र है। और कार्बन की वैलेंसी कितनी होती है? तो ये होता है चार, क्योंकि आपने कभी भी देखा होगा तो कार्बन चार हाइड्रोजन से बॉन्ड बनाता है, जैसे सी एच फोर जिसको मीथेन गैस बोलते हैं, तो इसकी वैलेंसी होती है चार। एडीबी का फुल फॉर्म क्या है? एशियन डेवलपमेंट Bank. इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मनीला। और ये कहाँ पे है? फिलीपींस में। एआईबी का फुल फॉर्म क्या है? एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट Bank. इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बीजिंग। बीजिंग कहाँ पे है? चाइना, जो कि चाइना की कैपिटल है। पुरुषों के ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 के रनर अप कौन थे? तो ये थे डोमिनिक थियम। डोमिनिक थियम। प्लासी की लड़ाई के दौरान बंगाल का नवाब कौन था? तो ये थे सिराजुद्दौला। चंपारण सत्याग्रह किस वर्ष आयोजित किया गया था? तो ये किया गया था 19 अप्रैल 1917 को, यानी उन्नीस, 1919 में जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था उससे दो साल पहले। भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ था? 1942 में। 1942 में, यानी आज़ादी से पाँच साल पहले शुरू हुआ था भारत छोड़ो आंदोलन। अढ़ाई दिन का झोपड़ा किसके द्वारा बनवाया गया था? तो ये बनवाया गया था कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। और ये कहाँ पे है? ये है अजमेर में। अजमेर में। और अजमेर को बोलते हैं राजस्थान का हृदय, राजस्थान का हृदय। और राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर, जिसको पिंक सिटी भी बोलते हैं। दिलवाड़ा मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो ये भी है राजस्थान में, राजस्थान में। विष्णु शर्मा द्वारा एक पुस्तक लिखी गई थी, उसका क्या नाम था? तो ये है पंचतंत्र। आपने बचपन में काफी पढ़ी होगी पंचतंत्र की कहानियां। सोडा जल में कौन सी गैस होती है? ये होती है C O two, carbon dioxide. O M R, O M R का फुल फॉर्म क्या है? Optical mark recognition, optical mark recognition. और भारत रत्न किसको मिला था 2014 में? तो ये मिला था तीन लोगों को, सचिन तेंदुलकर, अटल बिहारी वाजपेयी जी, अटल बिहारी वाजपेयी जी और मदन मोहन मालवीय जी को मिला था भारत रत्न। और 2020 का भारत रत्न किसी को भी नहीं दिया गया है, ये भी आपको याद रखना है, 2020 में किसी को भारत रत्न नहीं मिला। भारतवर्ष का सबसे छोटा दिन किस दिन होता है? 21 दिसंबर को, जो सबसे छोटा दिन होता है हर साल भारत में। कोरल रीफ अधिकतर भारत के किस स्थान पे पाया जाता है? तो ये पाया जाता है कच्छ की खाड़ी में। और कच्छ कहाँ पे है? ये है गुजरात में। ईवीएम का फुल फॉर्म क्या होता है? ईवीएम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, और इसका प्रयोग सबसे पहले किया गया था कहाँ पे? केरला में। केरला में किया गया था ईवीएम का सबसे पहले प्रयोग। नीति आयोग कब बना था? तो ये बना था 2015 में। इससे पहले था प्लानिंग कमीशन, उसी का नाम चेंज करके कर दिया गया है नीति आयोग।
अंतर्राष्ट्रीय प्रकाश वर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 16 मई को। सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? तो ये लिया गया है मुंडका से, मुंडका से। पैसेज टू इंडिया के लेखक कौन है? पैसेज टू इंडिया के लेखक कौन है? ये है Edward Morgan Forster, Edward Morgan Forster. Kanha राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? अगर आप हमारी Daily Current Affairs की वीडियो देखते हैं तो आपको लगभग लगभग सारे स्टेटिक क्वेश्चन याद हो जाएंगे, क्योंकि मैं वहाँ पे एक्स्ट्रा फैक्ट में ये सारी चीज़ें बताता हूँ। अगर आपको देखना हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा Daily Current Affairs का, आप उसको देख सकते हैं। तो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? ये है मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश। और मध्य प्रदेश में ही सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क है, सबसे ज़्यादा टाइगर रिजर्व है, और जो टाइगर की संख्या है वो भी सबसे ज़्यादा है मध्य प्रदेश में। और दूसरे नंबर पे है Karnataka, Karnataka. The little balance book के लेखक कौन है? ये है गैलीलियो। आईएमएफ और विश्व Bank यानी वर्ल्ड Bank का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो ये है वॉशिंगटन डीसी में। और आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और जो वर्ल्ड Bank है उसके हेड कौन है? डेविड मालापास। आईएमएफ की हेड कौन है? क्रिस्टीना जॉर्जिएवा। और इसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी में। न्यूयॉर्क में हेडक्वार्टर है यूनाइटेड नेशंस का। नासा का भी हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ये भी है वॉशिंगटन डीसी में। समानता का अधिकार किस अनुच्छेद में है? ये है अनुच्छेद 14 से 14 18 तक समानता का अधिकार। साझा एटीएम किसने, किस तकनीक का है? तो यह है एनएफएस यानी राष्ट्रीय वित्तीय switch, national finance switch. Bengal gazette का है। यह है भारत का पहला अंग्रेजी अखबार, यानी अंग्रेजी भाषा में जो पहला अखबार था वो था बंगाल गजट। और उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में एक वो आया था साइक्लोन जिसका नाम था अम्फान, तो ये आया था उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में। समुद्र तटों के कितने नीले झंडे के प्रमाण पत्र भारत को मिले हैं? यानी ब्लू फ्लैग मिल गया है, यानी ये बीच जो है वो काफ़ी साफ और सुथरे हैं इंटरनेशनल मापदंड के अनुसार। तो ये ऐसे क-, कितने तट हैं? ये हैं आठ, आठ। चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु का क्या नाम था? आप सब जानते हैं, चाणक्य। इंटर इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन किस स्थान पर आयोजित किया गया था? यानी आईएनसी का जो पहला अधिवेशन हुआ था वो कहाँ पे हुआ था? तो ये हुआ था गोकुल दास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय, जो कि है मुंबई में, मुंबई में। गोवा सीएम 2018 में कौन थे? तो ये थे स्वर्गीय मनोहर पर्रिकर जी। इनका भी हाल ही में निधन हो गया था कुछ दिन पहले ही, और ये हमारे डिफेंस मिनिस्टर भी थे। और गोवा की जो कैपिटल है वो क्या है? पणजी। पानीपत का पहला युद्ध कहाँ पे हुआ, अ, कब हुआ था? तो ये हुआ था 1526 में। किसके बीच हुआ था? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था पानीपत का पहला युद्ध 1526 में।
ईस्ट इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की? ये की थी दादा भाई नौरोजी ने, दादा भाई नौरोजी। हॉर्नबिल फेस्टिवल ये कहाँ पे मनाया जाता है? ये मनाया जाता है नागालैंड में, नागालैंड में मनाया जाता है हॉर्नबिल फेस्टिवल, काफी मशहूर फेस्टिवल है ये। यूनेस्को के महानिदेशक कौन है? ये है एंड्रियो एजोलो, एंड्रियो एजोलो। और यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ये है फ्रांस की राजधानी पेरिस में। और 2019 में यूनेस्को ने जो राजस्थान की कैपिटल है जयपुर, उसको घोषित किया था world heritage city, world heritage city. RBI के प्रथम गवर्नर कब थे, कौन थे? ये थे sir, sir Osborne Smith, sir Osborne Smith. RBI बना था 1935 में। पोखरण में प्रथम परमाणु परीक्षण कब हुआ था? तो ये पोखरण में हुआ था 1974 में, जो कि राजस्थान में है। और इस ऑपरेशन का क्या नाम था? इसका नाम था स्माइलिंग बुद्धा, स्माइलिंग बुद्धा। एनजीटी यानी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की स्थापना कब हुई थी? ये हुई थी 2010 में। भारत के वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त, इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया, ये कौन है? सुनील अरोड़ा, सुनील अरोड़ा। और ईसीआई ने अभी हाल ही में सोनू सूद को पंजाब का स्टेट आइकन भी बनाया था। ग्राम पंचायत किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो यह आता है अनुच्छेद 243 के अंतर्गत। राष्ट्र कौशल विकास कार्यक्रम कब शुरू हुआ? ये हुआ 2015 में। यूएनओ का मोटो क्या था 2020 में? A blueprint to achieve a better and more sustainable future, ये था इसका मोटो। और विजयनगर साम्राज्य कहाँ पे है? तो ये है हम्पी। हम्पी कहाँ पे है? और विजयनगर अभी हाल ही में कर्नाटका का इकतीसवां जिला बना है विजयनगर, और ये है कर्नाटका में हम्पी, हम्पी में है। और विजयनगर जो साम्राज्य था उसकी स्थापना किसने की थी? और दो भाइयों ने मिलके, मैं आपको हिंट दे देता हूँ कि दो भाइयों ने मिलके की थी, और वो कौन से दो भाई थे उनका नाम आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। विजयनगर, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पे है? ये मैंने आपको बता दिया, पेरिस फ्रांस में, जो कि कैपिटल है फ्रांस की। एशिया में सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज बीएसई, ये कहाँ पे? बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, ये है मुंबई में। और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ये भी है इंडिया में, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। कांग्रेस के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? ये थे बदरुद्दीन तैयब जी, बदरुद्दीन तैयब जी। विश्व रेड क्रॉस दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 8 मई 2021 को मनाया गया, इस बार शनिवार को। डिजिटल इंडिया योजना का शुभारंभ कब किया था? किया गया था, ये भी किया गया था 2015 में।
विश्व पर्यावरण दिवस, ये आप सब जानते होंगे, 5 जून को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस। मोहिनीअट्टम नृत्य शैली किस राज्य से संबंधित है? मोहिनीअट्टम नृत्य शैली किस राज्य से संबंधित है? तो ये है केरल से। केरल की कैपिटल क्या है? तिरुवनंतपुरम। एलपीजी का पूर्ण रूप क्या है? लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, मैंने आपको कई बार बताया है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। भारत का प्रथम अंतरिक्ष केंद्र किसने स्थापित किया था, यानी इसरो? तो ये किया था विक्रम साराभाई ने, विक्रम साराभाई ने। और इसरो बना था 1969 में। और हेडक्वार्टर कहाँ है? बेला, बंगलोर में। और अभी जो उसके चेयरमैन है वो कौन है? के सिवान, के सिवान। और इसरो ने अभी हाल ही में एक ह्यूमनॉइड बनाया था, यानी अर्धमानव, जिसका नाम था व्योम मित्र। और नेत्रा जो स्कीम चल रही है वो भी इसरो के द्वारा ही चल रही है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं बहुत जल्द पार्ट थ्री में, जिसमें अगेन हम कवर करेंगे 100 क्वेश्चन। और ये टोटल सीरीज 10 पार्ट में होगी और 10 पार्ट में हम टोटल 1000 प्लस क्वेश्चन कवर करेंगे। तो मिलते हैं फिर पार्ट थ्री में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए Currento Pedia।